26 जनवरी को ये देश एक नया इतिहास बनते हुए देखेगा। 26 जनवरी को हर बार गणतंत्र दिवस होता है, गणतंत्र दिवस की परेड होती है, हम अलग अलग राज्यों की झांकियाँ देखते हैं, हर हिंदुस्तानी का छाती थोड़ा चौड़ी हो जाती है। लेकिन इस बार गणतंत्र दिवस पे गणतंत्र किसान परेड होगी। क्यों होगी, क्या होगा, कहाँ होगा, कैसे होगा, ये सब सवाल आपके मन में होंगे। मैंने सोचा दो मिनट के लिए आपको इसके बारे में बता दूँ। क्यों होगा? विरोध प्रदर्शन नहीं होगा। लोग समझ रहे हैं गणतंत्र दिवस पे आप आके विरोध प्रदर्शन करोगे। नहीं नहीं नहीं, विरोध प्रदर्शन नहीं है ये। ये तो गणतंत्र गणतंत्र हम भूल जाते हैं। गणतंत्र का मतलब है गण का तंत्र। गण मतलब जनता, पीपल, रिपब्लिक का मतलब है जहाँ लोग सबसे ऊँचे हों। तो मैं सिंपल कहता हूँ, गणतंत्र में गण की प्रतिष्ठा का पर्व मना रहे हैं, उत्सव मना रहे हैं। क्योंकि इतने सालों में गणतंत्र बोलते बोलते हुआ क्या है, गण तो बेचारा गया दब और तंत्र हो गया हावी। सत्तर साल के बाद इस देश में एक ऐसा दिन मनाएँगे जिसमें गण ऊपर होगा। एक तरफ जवान देश के लिए परेड करेगा, दूसरी तरफ किसान देश के लिए परेड करेगा। तो हम तो गण का पर्व मना रहे हैं। कहा? हमने तय किया ये दिल्ली के अंदर होगा, देश की राजधानी के अंदर। इसके बारे में पुलिस से तीन दिन से चर्चा हो रही है। परसों भी मीटिंग थी, कल भी मीटिंग थी, आज भी मीटिंग थी। पुलिस कह रही है नहीं नहीं दिल्ली मत आओ आप, दिल्ली के बाहर करो, आप ये करो वो करो, राष्ट्रीय राजधानी के अंदर नहीं आओ, बड़ा दिक्कत है, सिक्योरिटी कंसिडरेशन है, ट्रैफिक है, सब कुछ है। लेकिन गणतंत्र के दिवन राष्ट्रीय राजधानी में किसान क्यों ना आए? वैसे भी दो महीने हो गए हैं, दो महीने से हम दिल्ली के बॉर्डर पे बैठे हुए हैं। अब एक बार दिल्ली के अंदर भी तो झांक के देखेंगे ना। सो दिल्ली के अंदर जाएँगे। हमने अपनी तरफ से आउटर रिंग रोड दिया है। पुलिस कहती है ना ना रिंग रोड का तो आप सोचो ही मत। पुलिस कहती है नहीं नहीं आप जो बाहर एक्सप्रेस वे है उस पर कर लो। कहते हैं एक्सप्रेस वे पे करेंगे कौन देखेगा ये? ऐसे तो आप राजपथ की करने की बजाय रिपब्लिक डे परेड भी आप कहीं और जाके कर लो, ये तो दिल्ली में ही होगा ना। सब लोगों ने मन बना रखा है और हमारी तरफ से भी स्पष्ट निर्णय है, उस दिन हम दिल्ली के अंदर जाएँगे। अंदर का मतलब ये नहीं कोई लाल किले में घुस जाएँगे, पार्लियामेंट में घुस जाएँगे। हमने बार बार स्पष्ट किया है, ऐसा कुछ करने का इरादा नहीं है। बस दिल्ली में आउटर रिंग रोड पे या आप जो कोई भी रूट तय होता है, कोई रूट के बारे में फिक्सिटी नहीं है कि भाई यहीं पे ही इसी रूट पे करना है, चलो कोई और रूट देखेंगे। और हमने तो पुलिस को कहा अगर आपको किसी एक पॉइंट पे दिक्कत है, आप हमसे शेयर कीजिए, हम उस रूट को बदल लेंगे, हम थोड़ा डाइवर्शन बना देंगे, लेकिन हमें उस दिन रोहतक, मेर, मेरठ और सोनीपत इसके अंदर मत घुमाओ, ये हमारा उद्देश्य नहीं है। तो 26 जनवरी को होगा, दिल्ली के अंदर होगा। कैसे होगा? ट्रैक्टर्स होंगे, ट्रैक्टर के साथ झांकियां होंगी, रिपब्लिक डे की झांकियां निकलती हैं ना, हमारी भी झांकियां होंगी, अलग-अलग स्टेट्स होंगे। मुझे उम्मीद है कि <clears throat> फौज के जवान भी होंगे उसमें आएंगे, जो हमारे किसान हैं तो फौज के जवान भी हैं, खिलाड़ी भी होंगे, लेखक भी होंगे, टीचर भी होंगे, डॉक्टर भी होंगे, सब तरह के लोग आएंगे जो किसान के साथ खड़े होने, हिंदुस्तान किसान के साथ खड़ा होगा। आप झांकी देखेंगे। और ये जो कहते हैं ना सिर्फ PUNJAB और HARYANA का आंदोलन है, वो ये भी देखेंगे कि PUNJAB और HARYANA के अलावा कहां-कहां से लोग आते हैं। बहुत कुछ होगा, हर बात आपको अभी नहीं बताऊंगा, लेकिन आप देखिएगा, सब लोग देखेंगे, उस दिन करेंगे, पूरी तरह से शांतिपूर्ण तरीके से करेंगे। हमने क्या कुछ कहा है, हर ट्रैक्टर के ऊपर, हर वाहन के ऊपर एक तिरंगा होगा, एक और किसान संगठन का झंडा हो सकता है, किसी पार्टी का झंडा नहीं होगा, बिल्कुल स्पष्ट हमने कर दिया है। किसान आंदोलन है और ये तिरंगे की इज्जत, तिरंगे की आन बान शान बढ़ाने के लिए, घटाने के लिए नहीं है। तो वो करेंगे। किसी तरह का प्रोवोकेशन नहीं, किसी तरह की हिंसा नहीं, क्योंकि हम समझते हैं हिंसा हुई हम हारेंगे, शांति रहेगी हम जीतेंगे। और इस आंदोलन ने ऑलरेडी पूरी दुनिया में मिसाल बना दी है शांति की, और उस तरह की शांति की मिसाल को हम बनाए रखेंगे। और डूज एंड डोंट्स क्या-क्या होंगे, अगले कुछ दिनों में हम आपको यहां इस चैनल से, किसान एकता मोर्चा से आपको बताएंगे क्या करना है, क्या नहीं करना, क्या सावधानी रखनी है, क्या चीज़ को आगे बढ़ाना है, किस चीज़ को हमें छोड़ना है, पूरी सूचना आपको देंगे। आप यहाँ पे देखते रहिएगा, सारी इंफॉर्मेशन आपके पास आएगी। कमेटीज बन रही हैं, पूरा ध्यान कर रहे हैं, डिसिप्लिन कर रहे हैं, वॉलंटियर हो रहे हैं। आपको क्या करना है, अगर आप किसान हो, किसान परिवार से हो, किसान हितैषी हो, तो आपको दिल्ली आना है भाई। पहला काम तो ये, हर फैमिली से एक मेंबर तो दिल्ली आना चाहिए ना, हर गांव से ट्रैक्टर बाहर निकलने चाहिए। तो पहला काम तो आप ये कर सकते हो, इकट्ठा करो। कोई दूसरा साथी आना चाह रहा है, ट्रैक्टर में डीजल नहीं है, उसका थोड़ा डीजल डलवा दो, किसी तरह से हम मदद करें। HARYANA के गांव में तो उन्होंने हर, हर एक एक किले पे सौ सौ रुपए का लगा दिया है शुल्क, कि सब लोग इकट्ठा करेंगे, उसके हिसाब से काम करेंगे। तो ये सब चीजें हो रही हैं। खुद आए, आने वालों को सहयोग दें, इसकी इंफॉर्मेशन दें।
अगर आप खुद नहीं आ सकते, इसके बारे में प्रचार करो। आप देख रहे हो इसको SOCIAL MEDIA पे, SOCIAL MEDIA पे वायरल कीजिए इसके बारे में। ऐसी परेड हो कि दुनिया देखे और हर हिंदुस्तानी का सीना चौड़ा हो जाए, ऐसी परेड हम करेंगे, है ना। गणतंत्र दिवस में किसी तरह का विघ्न नहीं डालना। आप मैसेज डाल सकते हो और मैसेज साफ हो, हम दिल्ली जीतने नहीं आ रहे, हम देश का दिल जीतने आ रहे हैं। आप दिल्ली में रहते हैं, परेड में शामिल नहीं हो रहे, बाहर आओ, देखो तो, जैसे रिपब्लिक डे की झांकी देखने जाते हैं ना, आप आइए रिंग रोड पे, जहां से भी निकल रही होगी, आइए, स्वागत कीजिए, पानी पिलाइए, लंगर खिलाइए, फूल डालिए, ताकि देश इस अन्नदाता को एक बार याद करे। अगले कई दिन तक और इन्फॉर्मेशन आपके पास देते रहेंगे। तमाम तरह की अफवाह चलती रहेगी मीडिया पे, उसका ध्यान मत दीजिएगा। 26 तारीख को ये देश इस बार गणतंत्र दिवस सचमुच में गण के तंत्र का दिवस बनेगा। आप भी देखेंगे, हम भी देखेंगे, सब लोग मिलके करेंगे। बेहद शुक्रिया, धन्यवाद।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।